एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में ओए नाम का एक लड़का रहता था। वह एक दयालु और कोमल लड़का था, लेकिन वह बहुत शर्मीला भी था। उसके बहुत दोस्त नहीं थे और वह अक्सर अकेला महसूस करता था। एक दिन ओए जंगल में खेल रहा था जब उसकी मुलाकात एक मोर से हुई। मोर ओए ने अब तक देखा सबसे खूबसूरत पक्षी था। उसके लंबे रंगीन पंख थे जो सूरज की रोशनी में चमकते थे। ओए मोर से इतना प्रभावित हुआ कि वह शर्मिला होना भूल गया। वह मोर के पास गया और अपना परिचय दिया। मोर पहले तो हैरान था, लेकिन जल्द ही वह ओए से घुल मिल गया। ओए और मोर सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे हर दिन जंगल में एक साथ खेलते थे। मोर ओए को पेड़ों और जानवरों के बारे में बताता था और ओए मोर को कहानियां सुनाता था। एक दिन कुछ लड़के जंगल में आए। वे ओए से बड़े थे और वे बुरे थे। उन्होंने ओए को चिढ़ाना और उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। मोर ने जो हो रहा था वह देख लिया और वह लड़कों के पास उड़ गया। उसने अपने खूबसूरत पंख फैलाए और जोर से आवाज निकाली। लड़के इतने डर गए कि वे भाग गए। ओए मोर का शुक्रगुजार था कि उसने उसे बचाया। वह जानता था कि वह लड़कों का अकेले सामना नहीं कर पाता। ओए और मोर कई सालों तक सबसे अच्छे दोस्त रहे। उन्होंने एक दूसरे को जीवन के बारे में बहुत कुछ सिखाया और उन्होंने एक दूसरे की मदद की बुरे और अच्छे समय में। एक दिन मोर की मृत्यु हो गई। ओए बहुत दुखी था, लेकिन वह जानता था कि मोर हमेशा उसके दिल में रहेगा। ओए ने मोर से एक मूल्यवान सबक सीखा। उसने सीखा कि यह महत्वपूर्ण है कि आप दयालु और कोमल रहें, भले ही वे आपसे अलग हों। उसने यह भी सीखा कि यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने विश्वासों के लिए खड़े हों, भले ही इसका मतलब बुलियों का सामना करना पड़े। कहानी का नैतिक यह है कि सच्ची सुंदरता भीतर से आती है। यह इस बारे में नहीं है कि आप कैसे दिखते हैं, बल्कि यह है कि आप दूसरों के साथ कैसे व्यवहार करते हैं। दयालु बने, कोमल रहें और अपने आप के प्रति सच्चे रहें और आप हमेशा सुंदर रहेंगे। I hope you like it.